हेलो एवरीवन, यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं कोड फोर्स का 965 कॉन्टेस्ट का क्वेश्चन नंबर ए और जस्ट मैंने अभी बी का वीडियो बनाया है। और मैं पहले बता देता हूँ कि कॉन्टेस्ट अभी चल रहा है और मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। वीडियो दोनों वीडियो आपको कॉन्टेस्ट ख़त्म होने के बाद अपलोड होगा। तो अगर किन्हीं को डाउट लगता है कि मैंने चीटिंग करी है, वीडियो पहले अपलोड करा है, तो आप इसका जो अपलोडिंग टाइम है नीचे वो आप चेक कर लेना और कॉन्टेस्ट एंड कब हुआ वो चेक कर लेना, ठीक है। ओके, तो क्वेश्चन मैं पहले बता देता हूँ, काफ़ी आसान सा क्वेश्चन है। इसको ऐसे कोई खास वीडियो में अगर डिस्कस ना करूँ तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, बट बना ही रहा था तो मैंने इसको भी बना दिया सोचा, ठीक है। तो क्वेश्चन ये बोलता है कि मैंने एक पॉइंट आपको एक्स सी वाई सी दे दिया जिसकी रेंज आपकी माइनस हंड्रेड टू हंड्रेड होगा, मतलब आप कोई भी डेटा टाइप ले लो, इंट लॉन्ग फलाना ढिमकाना कुछ भी, और इसके साथ मैं इंटीजर एक दे रहा हूँ जिसकी रेंज थाउजेंड तक जाएगी। बट आपको क्या करना है, जितने मैंने के की वैल्यू दी है उतने Distinct Points आपको बता बताने हैं मुझे। और पॉइंट क्या है ये ये बेसिकली आपका कोऑर्डिनेट है एक पॉइंट का। एक पॉइंट टू डी प्लेन पे एग्जिस्ट करता है तो उसकी कोऑर्डिनेट है एक्स का और वाई एक्सिस का। ऐसे आपको के Distinct Points बताना, मैं डिस्टिंक्ट पे हमेशा एक पॉइंट दे रहा हूँ आपको, यहाँ पे हिंट है ये कि हिंट नहीं है बेसिकली ये इंस्ट्रक्शन है आपको कि डिस्टिंक्ट मतलब अलग अलग होने ही चाहिए। अगर इक्वल आपने कोऑर्डिनेट दे दिया, जैसे वन वन है फिर से आपने वन वन दे दिया तो ये गलत है। वन टू दोगे तो चल जाएगा, टू वन दोगे तो भी चलेगा, लेकिन वन वन रिपीट नहीं होना चाहिए इन एनी कंडीशन। पॉइंट और क्या है कि आपका जो जो भी आप के पॉइंट दे रहे हैं उसका सेंटर जो होगा वो एक्स सी वाई सी जो मैंने दिया है ना कोऑर्डिनेट इनपुट में, उसके सेंटर से मैच होना चाहिए, वही बेसिकली आपका सेंटर होगा। तो आप बोलोगे सेंटर क्या है? सेंटर बेसिकली क्या है, एक्स कोऑर्डिनेट का सम बाई के और वाई कोऑर्डिनेट का सम बाई के, काइंड ऑफ एवरेज है ये। आप अगर ध्यान करो, हम लोग बहुत पहले ऐसे शायद पढ़े हैं एक ट्रायंगल में सेंट्रॉइड का कॉन्सेप्ट, ठीक है। मैं I think nine and tenth में पढ़ा था ये चीज़, एक सेंट्रॉइड का कॉन्सेप्ट होता है। तो सेंट्रॉइड में भी हम लोग यही फार्मूला यूज करते हैं, sum of x coordinate by three, sum of y coordinate by three, और वहाँ पे थ्री इसलिए क्योंकि ट्रायंगल है, तीन पॉइंट ही होंगे, और ये आपका बेसिकली के पॉइंट पे जा रहा है, तो उतने बाई के। और अदर सेंस आप एवरेज इसको देख सकते हो कि एवरेज ऐसे निकालते हैं, sum of all number by k, sum of all number by k, right, ठीक है। कहना ये इतना चाह रहा है, इससे बेसिकली मेरे दिमाग में एक हिंट आया, मैं आपको वही बताता हूँ, और यही बेसिकली मेरे सॉल्यूशन का बेस है। जब इसने बोला कि सेंटर मेरा वही हो, तो मुझे याद आ गया एक्स एक्सिस वाई एक्सिस का प्लेन, जिसमें हम सेंटर की बात करते हैं जीरो जीरो पे, और अगर यहाँ से पार्टिकुलरली मैं टी पॉइंट, मैं पहले चलो जनरल पे नहीं बात करते हैं, स्पेसिफिक बात करते हैं, एक पॉइंट मैं आगे गया, ठीक है, और एक पॉइंट अगर मैं पीछे जाऊं।
तो क्या इसका सेंटर बदलेगा? नहीं बदलेगा। इसका ऐसे सेंस समझो, मैंने कोई एक भार को उठाया है तो आप समझते हो सेंटर ऑफ मास जो है वो चेंज ना हो तो भार बैलेंस रहेगा, राइट। अगर इस इस सुई, यहाँ पे सुई होगा, यहाँ पे मैंने कुछ ऐसे बराबर पे ऐसे अटका दिया होगा तो ये भार बैलेंस हो गया, स्टिक बैलेंस रहेगा। लेकिन अगर मैं इधर दो कर दूं तो यहाँ भी एक्सपेक्ट करें कि माइनस दो पे ही हो। माइनस दो करने का मतलब इस डायरेक्शन में दो पॉइंट पे हो, अदरवाइज फिर से ये बैलेंस नहीं होगा, इसका सेंटर ये नहीं बनेगा, कुछ और बन जाएगा और वो अनबैलेंस हो जाएगा। यही मेरे क्वेश्चन का बेस बना। अगर हम टी पॉइंट पॉजिटिव डायरेक्शन में जाते हैं और टी पॉइंट निगेटिव डायरेक्शन में जाते हैं लेकर, ठीक है, तो आपका centre for x coordinate same रह जाएगा। सेम ही चीज अगर हम बाई डायरेक्शन में कर दें, टी पॉइंट ऊपर और टी पॉइंट नीचे, तो क्या होगा, बाई भी सेम हो जाएगा, plus T minus T cancel हो जाएगा और ये हर एक पॉइंट पे होता चल जाएगा। तो अगर मैं टी की वैल्यू रन करूं, टी इक्वल टू वन करूंगा तो आपको जीरो प्लस वन वन और बाई में भी वन और एक्स में माइनस वन और वाई में माइनस वन, दो पॉइंट मिलेंगे। यहाँ से दो चीज़ें क्लियर होगी। फर्स्ट ऑफ ऑल टी के एक वैल्यू के लिए मुझे दो वैल्यू मिली है, इसका मतलब टी की वैल्यू जो होगी वो के बाई टू तक ही जाएगी। पहला चीज के बाई टू से ज़्यादा नहीं जाएगी। दूसरा ये ये आपका टी वाला जो टर्म है वो कैंसिल आउट हो जाएगा। आई थिंक मैंने गलती कर दी है यहाँ पे, आ, नहीं ठीक है, यस। तो ये टी वाला जो टर्म है, जैसे इसको आप देखोगे तो ये क्या लिखा हो, zero plus one, zero plus one और इसका एक्स है जीरो माइनस वन और जीरो माइनस वन। अब इस जीरो के जगह एक्स सी वाई सी से आप रिप्लेस कर देना, हम लोग आएंगे उस पर, तो क्या हो जाएगा, X C plus one, Y C plus one, X C minus one और Y C minus one, plus one minus one से कैंसिल, जब हम सम लेंगे तो प्लस वन माइनस वन से cancel, X C X C X C इस तरीके से जुड़ता चल जाएगा, सम आपका हो जाएगा के इंटू एक्स सी, राइट। और इस तरीके से बाई में भी सम हो जाएगा Y into X, sorry X Y C into K. और जब हम एवरेज लेंगे के और नीचे एवरेज लेंगे के, के हो जाएगा कैंसिल आउट और आपका एक्स सी वाई सी आपका सेंटर स्टिल बच जाएगा। ये आपका मैथमेटिकली प्रूफ हो गया, जो कि क्वेश्चन में से लिखा भी है कि के फॉर एनी वैल्यू के जो होगा आंसर एग्जिस्ट करेगा, मल्टीपल होगा और ऑलवेज होगा, ये चीज ऑलरेडी प्रूफ है।
ठीक है, तो हमने इस तरीके से इसका प्रूफ समझा। प्रूफ समझ लिया तो यहाँ पे एक चीज़ आई है कि टी के किसी वैल्यू पे हमें दो मिलेगा, मतलब कि हमेशा आप इवन नंबर ऑफ एलिमेंट को डिस्टिंक्ट जो उठा तो रहे हो, लेकिन इवन में आ गया हमारे पास। लेकिन हो भी सकता है कि के की वैल्यू आउट हो जाए, क्योंकि वैल्यू का रेंज वन टू थाउजेंड है, थ्री दे दिया, फाइव दे दिया, तो क्या करेंगे? तो क्या करेंगे? कुछ नहीं करेंगे, एक्स सी अकेला पॉइंट और वाई सी अकेला पॉइंट उस केस में आपका होगा। हम क्योंकि के की वैल्यू यहाँ पे, सॉरी टी की वैल्यू जो होगा वन से लेके चलेंगे, तो जीरो के केस में आप देखो यही बन जाएगा वाई सी एक्स सी, तो उसको दो बार नहीं लिखना, ये ऑड के केस में हम लिख देंगे एक बार, और वहाँ तक तो आ ही गया ना के, मतलब के माइनस वन होगा, ऑब्वियसली पाँच होगा तो पाँच माइनस एक, चार बारी तुम पहले ही लिख चुके हो ऊपर से, और एक बार यही डाल देंगे। तो ओवरऑल देखो सारे डिस्टिंक्ट भी हो गए, कोई सेम है नहीं है, प्लस यहाँ हो रहा तो यहाँ माइनस होगा, दूसरे में आई इंक्रीज, ये इंक्रीज कर जाएगा टी, कुछ और बन जाएगा, फिर वो डिस्टिंक्ट रहेगा। और ओवरऑल सम जो है वो आपका डिवाइड होने के बाद फिर के कैंसिल आउट होकर एक्स सी वाई सी ही रह गया, तो सेंटर भी हमारा सेम है। तो हम हर चीज़ अचीव कर रहे हैं और यही आपका बेसिकली सॉल्यूशन है। अब देखो तो हमने करा क्या, कुछ नहीं है करा, जो जैसे आप ऑलरेडी हम इन चीज़ों को जानते हैं समझते हैं, यहाँ पे बस इस, इस ढंग से इसने पूछ दिया है, ठीक है। इसका कोड मैं आपको दिखाता हूँ, वैसे इसका कोड बहुत ही आसान है। अगर के ऑड है तो मैंने एक्स और वाई को इनपुट जो लिया था वो एज ए प्रिंट कर दिया, और यहाँ से के बाई टू तक हम गए, माइनस करके एक बार प्रिंट किया और एक बार प्लस करके प्रिंट किया, बस। कोई इसमें मेमोरी का यूज नहीं हुआ apart from this three variable. तो आपको ये तो इनपुट है, इसके अलावा हमने कोई मेमोरी यूज नहीं करा। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी भी जस्ट लीनियर में ही है, तो काफ़ी बढ़िया है, इससे बेस्ट और कुछ हो ही नहीं सकता, ठीक है। तो आई थिंक कि आपको इसमें कोई डाउट नहीं रहा होगा, बट अगर कोई भी डाउट बचता है तो आप अपना जो है डाउट नीचे डिस्कस कर लो कमेंट बॉक्स में। और अगर डाउट यहाँ पे क्लियर नहीं होता, आप चाहते हो कि ऐसे बात करके कॉल पे डिस्कस करें, तो एक सर्विस है टॉपमेट का मैं जो यूज़ करता हूँ, यहाँ पे काफ़ी सारे सर्विस मैंने ऐसे क्रिएट कर रखा है। यहाँ पे एक लिट्स कनेक्ट का है, आपको हर एक आपके यूज केस के लिए मैंने एक बना रखा, आप इसका यूज़ कर लो और यहाँ पे आप अपना बुक कर लेना। हम लोग आराम से बात करेंगे, आपके जितने भी डाउट है उसको सॉल्व करेंगे। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको बाय द वे दिया हुआ है, क्वेश्चन एंड कोड का सबका लिंक दिया हुआ था, आप आराम से जाओ, यूज़ करो और बुक करो, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में, टिल now bye bye.